बंग आवाज स्पॉंसर बाइ श्री बाराजी फैशन एंट ओकीनी और घाटों की सुएवस्था इस सब लेकर हम लोग का कॉर्परेशन के मेयोर भी आएंगे हम लोग पुड़ा देख लेके साथ यह चोड़ पूज़ बहुत सुन्दर से लाके में हुई स्थाड़क दुरगटना पुलिस गाड़ी और आटो के बीच हो गई सीधी टकर गंभी रूप से घायल हो गई दो व वासियों ने किया विरोध प्रदर्शन आसनसुल गोरांडी सड़क किया जाम भारी पुलिस बलकी हुई तैनाती कड़ी मशक्कत के बाद हुई स्थिती समान्य अलिपूर मौसम विभाग ने दाना को लेकर दिया बड़ा अपडेट सुकुरुवार की रात तक घना होगा तूफान सुभा से ही शुरू हो गई बारिश कोलकता दुर्गापूर मेधनिपूर में भारी बारिश की है संभावना शरिवार की सुभा तक 40-50 किलो मिटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी हवा नौर्थ बंगाल के आठ जिलो में भी है इसका असर और दाना चक्रव विभाग, इंजिनियरिंग विभाग के अधिकारी और कर्मचारी हैं पूरी तरह से अलर्ट नगन डिगम मुख्याला में खोरा गया कंट्रोल रूम यह आमादे डिश्ट्री में शिवाब होच्छे ना तो एकदम हलकार डिश्ट्री बता पुर्षूत्री के चालू देशे बता गालतुको जिन्ताय वेचे आजगो श्वकलतिके डिश्ट्री चोल छे इस साल दुरुगा पुजा के अउसर पर स्री बालाजी फैसल लेकर आया है स्पेशल फैस्टिप कलेक्शन्स ट्रडिशनल से लेकर टेड़ी लेटेस्ट डिजाइनर साडियों के कलेक्शन्स श्री बालाजी फैसन शाड़ी शुधुभत्रों शाड़ी नौए एटी बांगदार संगुश्क्रिती ओशोप भोतर आभास दिये आधुनी कतर छाप पृत्तिक रखो में सिर्क साड़ी पावाजाबे श्री बालाजी फैसने इसके अलावा लेटिस डिजाइन के स्टीच एंड अनिस्टीच सूट डिजाइनर साडिया और वेस्टर्ण के अट्रेक्टिव कलेक्शन से बालाजी फैसन में जो है हर घर की पसंद्री बालाजी फैसन जीजवी रोड ओपोसिट स्टुवा शीने महाल आसन सूट कुल्टी थाना अंतर्गत साक्तोडिया फाड़े पुलिस ने बालू तसकरों के खिलाफ चलाया अभियान सुभाश मोड और गंगोटिया रोड इलाके से बालू लदे चार्ट ट्रेक्टरों को किया जब्त पुलिस अधिकारि ने कहा कि पुलिस बलको देखते ही ट्रेक्टर चालकों में मच गई अफरा तफरी, सभी अपने अपने वहाण छोड़कर भागने लगे और वहनों पर सवार स्टमेग भी पुलिस कर्मियों ने खदेड कर दो ट्रेक्टर चालकों को पकड़ा जबकि अन्य भागने में रहे सफल सभी वाहनों तथा दोनों चालकों को फाड़ी कारियाले लाया गया पुलिस अधिकारी मामले की कर रहे है चांच अभी तक बालू से सम्मंदित कोई दस्तावेज नहीं किया गया है पेश पुलिस अधिकारियों ने बताए कि बालू और कोईला तसकरों के खिलाफ लगतार अभियान चलाया जा रहा है अप्त किया गया बालू का अवयाट खनन दामुदर नदी तट से किया गया था बालिवुड अमिनेदा सल्मान खान से मांगी गई थी पांच करोड़ रुपए के रंगदारी आरोपी है जमशेतपूर के मानगो आजाद दगर का निवासी शेख हुसैन गिरफतार करने के बाद उसे पेश किया गया कोट में ट्रांजित रिमान पढ़ ले गई मुंबई पुलिस अपने साथ साक्ची थान अप्रभारी आनंद मिश्रा ने दी जानकारी शेख हुसैन है सबजी विक्रेता पुलिस सक्रेता की जानकारी मिलते ही सेम और मोबाइल फोन फेक दिया तोड़कर मुंबई पुलिस को फोन करके धमकी दिया गया था और हंगदारी की मांग की गई थी यही सेख हुसैन नाम है उसके द्वारा धमकी दी गई थी कि सलमान खान को हम लोग मार देंगे और अगर पांच करोड दे देता है जारखंड की रामगण पुलिस ने 50 लाक रुपए के कीमत का जप्त किया डोड़ा एसपी अजय कुमार ने दी जानकारी पुलिस ने जप्त किया 547 किलोग्राम डोड़ा जारखंड से पंजाब में हो रही थी नशीले पदार्थों की तसकरी संदे होने पर चुट्टू पालू घाटी में पुलिस ने रोका ट्रेलर भागने के क्रम में हो गई दुरखटना चाला को गिरफतार कर जप्त किया गया वाहन जारखंड विधान सब चुनाओ शांती पुन कराने को लेकर चेक नाका में चल रहा सघन वाहन जाचबियान ताकि प्रभावित ना हो सके किसी भी तरह चुनाओ धनबाजुने के चिरकुंडा चेक पोस्ट पर मिली बड़ी सफलता बढ़ाकर से चिरकुंडा आ रही पिकप बैंस से बरामध हुए 66,500 रुपए चिरकुंडा पुलिस को मामला कर दिया गया सुपूर्थ राशी है चिरकुंडा गोस्वामे पड़ा निवासी सह मिक्स्चर व्यवसाई अजे कृष्ण मोहन की चिरकुंडा थाना प्रभारी रामजी रायनी दी जानकारी राशी से संबंधित दस्तवेज नहीं हुए हैं प्रस्थूत